हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Aftab Study Classes में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग Class 10 के लिए केमिस्ट्री का लेसन 2 अम्ल और क्षार, तो दोस्तों उसके आज हम लोग पढ़ेंगे अति लघु उत्तरीय प्रश्नों को जो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले हम देखेंगे नंबर एक प्रश्न लिखा है पीएच मान तथा हाइड्रोजन आयन सांद्रण में संबंध लिखिए। दोस्तों इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई है, उसमें बता दिया है कि पीएच मान क्या होता है, हाइड्रोजन आयन सांद्रण क्या होता है, ठीक है। जो मुख्य मुख्य आपकी इंपॉर्टेंट परिभाषाएं थी वो मैंने आपको लघु उत्तरीय प्रश्नों में करवा दी हैं और इसमें जो है आपका है अति लघु उत्तरीय प्रश्न, ये आता है आपका एक नंबर का लगभग। तो इसमें लिखा हुआ है पीएच मान और हाइड्रोजन आयन सांद्रण में संबंध लिखिए। तो संबंध क्या है, पीएच बराबर माइनस लॉग टेन एच पॉजिटिव। तो आप यहाँ से समझ सकते हैं, इस सूत्र को अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा क्योंकि दोस्तों ये सूत्र पीएच मान निकालने में सहायता करता है आपके। दूसरा है क्यों कॉपर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल में घुलकर हाइड्रोजन गैस मुक्त नहीं करता है। अब दोस्तों यहाँ पर देखना है कॉपर कम क्रियाशील धातु होने के कारण सल्फ्यूरिक अम्ल से क्रिया नहीं करता है। तो आपको यहाँ पर याद कर लेना चाहिए कॉपर जो होता है वो कम क्रियाशील धातु होती है तो सल्फ्यूरिक अम्ल से अभिक्रिया नहीं करता है, अतः यह सल्फ्यूरिक अम्ल में घुलकर हाइड्रोजन गैस मुक्त नहीं करता है। तो यहाँ से आप कंफर्म हो गया आपकी इतनी बात। आगे लिखा होता है एक प्रबल अम्ल, एक दुर्बल अम्ल, एक प्रबल अम्ल और एक दुर्बल भस्म का नाम लिखिए, यहाँ पूछा गया है। तो देखिए प्रबल अम्ल, प्रबल अम्ल कौन सा है, H two S O four, और दुर्बल भस्म पूछी गई तो एन एच फोर ओ एच, ठीक है, याद कर लीजिएगा इन्हें भी। लिखा है यदि जल का पीएच मान सात है तो इसकी तुलना में हाइड सोडियम हाइड्रोक्साइड के जलीय विलयन, फिर लिखा है तनु एच सी एल अम्ल का पीएच मान ज्ञात कीजिए। अब दोस्तों आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि पीएच मान जिसका भी सात होता है वो कैसे होता है, उदासीन, ठीक है, उदासीन। आपको दूसरी बात पता होगी जिसका पीएच मान सात से कम होता है वह होता है अम्लीय, जिसका पीएच मान सात से अधिक होता है वो होता है क्षारीय। यहाँ पर है सोडियम हाइड्रोक्साइड के जलीय विलयन, मतलब सोडियम हाइड्रोक्साइड क्या हुआ, एन ए ओ एच। ये है क्या, ये अम्ल है या क्षार है? दोस्तों इसमें लगा है ओ एच, और जिसमें ओ एच लगा होता है वो क्या होता है, वो होता है क्षार। तो दोस्तों ये क्या है, ये एक है क्षार, और क्षार का पीएच मान सात से अधिक होता है। तो नंबर एक में यही बात लिखी है, सोडियम हाइड्रोक्साइड का जलीय विलयन पीएच मान सात से अधिक होगा क्योंकि सोडियम हाइड्रोक्साइड क्षारीय प्रकृति का है। दूसरा तनु H C L, H C L मतलब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल मतलब अम्ल, और जब अम्ल की बात करेंगे तो कैसा होगा, सात से कम होगा पीएच मान, ठीक है। तो यहाँ से आप बता सकते हैं आसानी से इसे, मैंने इसका जो है अच्छी तरीके से इसे इससे पहले वाली वीडियो बताया था इसमें, ठीक है। इसमें लिखा है ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक सूत्र लिखिए। ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक सूत्र क्या होता है, सी ए ओ सी एल टू, ठीक है। इसे कहते हैं विरंजक चूर्ण, विरंजक चूर्ण नाम अच्छी तरीके से याद करिए, सी ए ओ सी एल टू। कभी कभी सिर्फ नाम ही पूछ देता है, ठीक है। छः नंबर कह रहा है सोडियम बाइकार्बोनेट का उपयोग लिखिए। सोडियम बाइकार्बोनेट क्या होता है, सी देख सोडियम बाई लिखा है तो इसका मतलब हो जाएगा N A H C O three, ये है आपका सोडियम बाइकार्बोनेट। तो इसका उपयोग क्या होता है, आग बुझाने के यंत्रों में, प्रयोगशाला में अभिकर्मक के रूप में, ये तो आप सभी में लिख सकते हैं, ठीक है। जिसमें भी आपका उपयोग पूछा है आप लिख दें प्रयोगशाला में अभिकर्मक के रूप में, तो आपका एक तो बिल्कुल सही हो जाएगा। सोडा वाटर बनाने में, सोडियम कार्बोनेट बनाने में। तो इस प्रकार से दोस्तों आपने यहाँ पर देख लिए हैं सोडियम बाइकार्बोनेट के उपयोग। क्वेश्चन नंबर दोस्तों सात देखिएगा, सोडियम कार्बोनेट के औद्योगिक निर्माण विधि का रासायनिक समीकरण लिखिए। अब दोस्तों आपको यहाँ पर लिखना है रासायनिक समीकरण, तो यहाँ पर देखिए क्या कह रहा है, सोडियम कार्बोनेट एन एच थ्री मतलब हुआ अमोनिया, सी ओ टू मतलब क्या हुआ कार्बन डाइऑक्साइड, एच टू ओ मतलब हुआ जल, तीनों मिक्स हो क्या बन रहा है N H four H C O three बन रहा है। इस प्रकार से आप यहाँ से देख सकते हैं N A H C O three gives N A two C O three plus C O two plus H two O. इस प्रकार से यहाँ से सोडियम कार्बोनेट आपका बन रहा है, ठीक है। आगे देखिए पूछा गया आपसे है क्वेश्चन नंबर आठ, विरंजक चूर्ण का रासायनिक नाम लिखिए और सूत्र लिखिए। तो इसका रासायनिक नाम क्या होगा, कैल्शियम क्लोरोहाइपोक्लोराइड, ठीक है, इसका नाम याद रखिएगा, और सूत्र होता है C A O C L two. आगे देखिए नंबर नौ, विरंजक चूर्ण के निर्माण का रासायनिक समीकरण लिखिए। तो विरंजक चूर्ण कैसे बनता है, जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सी ए ओ एच का होल ट्वाइस जो है वो सी एल टू से क्रिया करता है तो C A O C L two बनता है। आगे देखिए ये कुछ महत्वपूर्ण क्रियाएं आपके लिए हैं, यहाँ पर देखिएगा आप लोग। देखिए नंबर दस, दस का नंबर एक में अगर आप देखेंगे लिखा है सी ए ओ एच का whole twice plus C L two, मतलब अभी आपने इससे पहले ये वाली क्रिया पढ़ी थी, ये वाली ये लिखी हुई है। तो इसमें क्या बन रहा है, इसमें बन रहा है कैल्शियम, इसमें आपका बन रहा है विरंजक चूर्ण, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पहली वाली क्रिया में आपका बन रहा है विरंजक चूर्ण बन रहा है और आपका एच टू ओ निकल रहा है। तो पहली क्रिया तो आपको पता होगी। दूसरी क्रिया है कि सोडियम बाइकार्बोनेट आपका इधर लिखा हुआ है, तो कैसे बनता है, तो आपने इससे पहले पढ़ा था C O two H two O मिलाएंगे, ठीक है। तो देखिए ये C O two H two O मिला दिया, बन गया है। ये दोस्तों आपके एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है दोस्तों, आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए दोस्तों मैंने इस वीडियो में रखा है, ठीक है। आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण भी है और आपके एग्जाम में पूछा भी जाता है। तीसरा है C A O C L two और फिर लिखा है सी एस ओ फोर। अब दोस्तों यहाँ पर क्या करेंगे, एस ओ फोर लाने के लिए दोस्तों H two S O four से यहाँ पर जो है क्रिया करेंगे, देखिए ये लिखिए, ठीक है। और इसी प्रकार दोस्तों आपके आगे भी ये दो क्रियाएं आपकी हैं, इन दोनों को आप अच्छी तरीके से पढ़िएगा और इन्हें समझिएगा भी, ठीक है, क्योंकि आपके एग्जाम में अभिक्रियाएं तो आपसे जरूर पूछ लेता है और वो भी सात नंबर में आपसे अभिक्रियाएं ही पूछ लेता है, ठीक है। इसलिए दोस्तों अभिक्रियाएं आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप क्लास टेन में हैं और केमिस्ट्री आपके पास तो देखिए मिलती ही, वो तो रेगुलर सभी के पास होती है, तो आप रासायनिक अभिक्रियाओं को अच्छी तरीके से पढ़ेंगे अगर, तो आपके वहाँ पर लगभग सात नंबर की तो रासायनिक अभिक्रिया आ जाती हैं। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पर आगे देखें दोस्तों, यहाँ लिखा हुआ है नंबर ग्यारह में तीन अम्लीय विलयन A B C P H मान कितना है, जीरो तीन पाँच है। किस विलयन के एच प्लस है मतलब हाइड्रोजन आयन सांद्रण जो है आयनों की सांद्रता सबसे अधिक है, किस विलयन की एच प्लस आयनों की सांद्रता सबसे कम है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर लिखा है विलयन ए जिसका पी एच मान कितना है, जीरो है, एच प्लस आयनों की सांद्रता सबसे अधिक है और जिसका पी एच मान पाँच है आयनों की सांद्रता निम्नवत है। तो आप याद रखिएगा कि जिस विलयन का पी एच मान सबसे कम होगा उसकी सांद्रता सबसे अधिक होगी, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पर लिखा है नंबर बारह में एंटीएसिड। एंटीएसिड क्या है? एंटीएसिड क्या है? हल्का मृदुल क्षारक है।
और उदर दर्द से मुक्त करने में इसकी क्या भूमिका है? यह अम्ल की अधिकता को उदासीन कर देता है। आगे देखिए दोस्तों, अगर आप आगे देखेंगे लिखा है दूध में दही बनने के पीएच में अंतर हो जाता है। आपको पता होगा देखिए दूध जो होता है उसका पीएच मान कितना होता है, उसका पीएच मान लगभग साढ़े छः के करीब होता है। और दही बनने से अंतर मतलब इसका पीएच मान बहुत कम हो जाता है, ठीक है। पीएच मान लगभग चार के करीब हो जाता है, क्योंकि दही खट्टा होता है और दूध भी हल्का खट्टा होता है, लेकिन दोस्तों खराब होने के बाद खट्टा होता है, लेकिन जब तक सही है तब तक बिल्कुल सही रहता है। तो यहाँ पर समझिए, जब दूध से दही बनता है तब लैक्टिक अम्ल के बनने के कारण अम्लीय हो जाता है और इसका पीएच मान घट जाता है। मैंने बताया भी आपको, वही काम होता है। क्षार को परिभाषित कीजिए, उदाहरण और लिखा है एक उदाहरण दीजिए। क्षार क्या होता है? जल में घुलनशील क्षारक को क्षार कहते हैं, N A O H K O H. तो बिल्कुल सिंपल था यहाँ पर। कौन अधिक प्रबल है, जिसका पीएच मान दो है या जिसका पीएच मान पाँच है? तो आपसे यहाँ पूछा गया है अधिक प्रबल कौन सा होगा, जिसका पीएच मान कम होगा, ठीक है। इसको आप याद करते जाइए, ठीक है, क्योंकि आपके लिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप इसे याद करते जाइए। चींटी के डंक में उपस्थित अम्ल का नाम बताइए। मेथनोइक अम्ल एच सी डब्ल्यू एच, ठीक है, H C W H methanoic अम्ल होता है। एक लवण का नाम लिखिए जिसमें क्रिस्टल जल नहीं पाया जाता है, उस लवण का नाम है साधारण नमक। कौन सा होता है? एन ए सी एल। अठारह नंबर देखिए, किन क्षारकों किन क्षारकों को क्षार कहते हैं? वह क्षारक जो जल में विलय होता है उसे कहते हैं क्षार, ठीक है। वह क्षारक जो जल में विलय होता है उसे क्या कहते हैं? उसे क्षार कहते हैं, जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड। अब दोस्तों इसके बाद में आपके लिए कुछ और इंपॉर्टेंट प्रश्न बचे हुए हैं, जैसे लिखा हुआ है सब्जियों से बने किसी सूप के नमूने पीएच मान छः पॉइंट पाँच पाया गया है, सूप का स्वाद कैसा होगा? अब आप खुद बताइए, सात से कम, सात से कम तो अम्लीय होगा, तो मतलब खट्टा भी होगा, ठीक है। तो ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन तो नहीं है, यहाँ पर खट्टा होगा, ये तो पता आपको है। लिखा है ताज़ी दूध का पीएच मान छः होता है, इससे दही बन जाए तो इसका पीएच मान घटेगा या बढ़ेगा? आप सभी को पता है दही खट्टा होता है, खट्टी चीज़ का पीएच मान कम होता है तो इसका पीएच मान कम हो जाएगा, ठीक है। दही बन जाने पीएच मान बढ़ेगा क्योंकि दही एक अम्लीय पदार्थ है। बात समझिए, छः है तो छः से कम हो जाएगा, ठीक है, छः से कम होगा यहाँ पर, बात समझते रहिएगा आप लोग, ठीक है। कैसे होगा, मतलब दही का दही ज़्यादा खट्टा होगा तो लगभग चार के करीब हो जाएगा इसका, या चार पॉइंट पाँच ऐसे हो सकता है। आगे देखिएगा यहाँ पर, आगे देखिए, मुँह में पीएच मान पाँच पॉइंट पाँच से कम होने पर दांतों का क्षय होना, क्षय क्यों प्रारंभ हो जाता है? पीएच मान कम मान मुँह में भोजन तत्वों में अम्ल बदलता बनाता है। यह अम्ल दांतों के एनेमल के कैल्शियम फास्फेट से क्रिया दांतों का क्षय करता है। इसलिए दोस्तों क्या करते हैं कि दांतों में मतलब क्या होता है, यहाँ पर बताया गया है कि पीएच मान पाँच पॉइंट पाँच से कम होने लगता है तो हम लोग दांत साफ करते हैं, मतलब मंजन करते हैं, ठीक है, कोलगेट करते हैं। तो कोलगेट में क्या होता है, क्षारीय मिला होता है, तो जो अम्ल क्षार क्रिया करते हैं लवण बनाते हैं, जिससे कि हमारे दांत साफ हो जाते हैं। दोस्तों इस प्रकार से हमारे जो इंपॉर्टेंट प्रश्न मैंने आपको इस वीडियो में बताए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो फटाफट से वीडियो को लाइक कीजिएगा। दोस्तों अगर आपको इसी प्रकार के और वीडियो चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा। अगर ना मिले तो आप लोग चैनल की प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ से आपसे वीडियो देख सकते हैं।